Hello students, B S C part second year की इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री अपन स्टार्ट करने जा रहे हैं। B S C part second year में सिलेबस का पैटर्न, यूनिट का पैटर्न, मार्क्स का पैटर्न सेम वही रहेगा जो bsc पार्ट फर्स्ट में था। Inorganic chemistry thirty three marks first paper, organic chemistry thirty three marks second paper और थर्ड पेपर फिजिकल केमिस्ट्री जो थर्टी फोर मार्क्स का है वही फिफ्टी मार्क्स का अपना प्रैक्टिकल रहेगा। अब मैं सबसे पहले पेपर फर्स्ट इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री अपन स्टार्ट करने जा रहे हैं और इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री का मैं आपको यूनिट सिस्टम बता दूं कि क्या इसका यूनिट सिस्टम रहेगा। देखिएगा, यूनिट फर्स्ट यूनिट फर्स्ट अपने पास में रहेगी ट्रांजिशन एलिमेंट्स, और कौन सी फर्स्ट ट्रांजिशन एलिमेंट या फर्स्ट सेकंड थर्ड इसमें रहेंगे, तो क्या कहेंगे, first transition series, first transition series. इसी यूनिट का पार्ट अपना सेकंड और थर्ड ट्रांजिशन सीरीज भी है। First transition series, second and third transition series, ये अपन ओवरऑल कह सकते हैं डी ब्लॉक एलिमेंट है। वहां फर्स्ट ईयर की इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री में अपने एस और पी ब्लॉक एलिमेंट पढ़ा था, तो जो बचा हुआ पीरियोडिक टेबल का पार्ट है फर्स्ट और सेकंड और थर्ड ट्रांजिशन एलिमेंट, वो अपने यहाँ पर आता है। यूनिट सेकंड की बात करेंगे अपन तो यूनिट सेकंड में बहुत ही शानदार कॉन्सेप्ट जो कोऑर्डिनेशन केमिस्ट्री अपन जिसको बोलते हैं वो सारी है। ट्वेल्थ क्लास में अपन ने कोऑर्डिनेशन केमिस्ट्री पढ़ी है, उपसह संयोजक यौगिक कह लो, कोऑर्डिनेशन कंपाउंड, उपसह संयोजक यौगिक। यूनिट थर्ड की बात करें अपन तो डी ब्लॉक एलिमेंट के अलावा अपने पास लेंथेनाइड और एक्टेनाइड्स भी शामिल होते हैं। तो यहाँ पर लेंथेनाइड और एक्टेनाइड जो एलिमेंट है उनकी केमिस्ट्री की अपन बात करेंगे। Chemistry of lanthanides and actinides.
लेंथेनाइड तथा एक्टेनॉइड का रसायन। ठीक शायद कोई दिक्कत नहीं है। अब बात करेंगे अपन यूनिट फोर्थ की। चार नंबर की यूनिट देखो क्या कहती है। यूनिट फोर्थ में जो अपन डिस्कस करेंगे वो ऑक्सीडेशन रिडक्शन, ऑक्सीकरण अपचयन, ऑक्सीडेशन रिडक्शन, ऑक्सीकरण अपचयन, ऑक्सीकरण और अपचयन। यूनिट फिफ्थ की बात अपन करेंगे तो उसमें अपन एसिड बेस लेंगे और non aqueous solvent, acid base यानी अम्ल क्षार, और एक है नॉन एक्वस सॉल्वेंट अजलीय विलायक जिसको अपन बोलते हैं, वो इसमें शामिल होगा। अब देखिए अपन आगे बढ़ते हैं कि इसमें कौन कौन सी एलिमेंट अपने पास ट्रांजिशन सीरीज में शामिल हैं, किस तरह से अपन इनको क्लासिफाइड करते हैं, क्या इनके करैक्टरिस्टिक्स पॉइंट हैं। तो यूनिट फर्स्ट अपन सबसे पहले लेते हैं। यूनिट फर्स्ट यूनिट फर्स्ट में पहला टॉपिक अपना रहेगा फर्स्ट ट्रांजिशन सीरीज का और दूसरा टॉपिक अपना रहेगा सेकंड और थर्ड ट्रांजिशन सीरीज का। ठीक है, तो इसको समझने के लिए अपन थोड़ा पीरियोडिक टेबल का एक परफॉर्मा बना लेते हैं, एक स्केलेटन बना लेते हैं, ताकि उससे अपन इस चीज को कैरी कर सकें कि किस तरह से अपन इनको अलग करेंगे। सेपरेशन भी है इसका, करैक्टरिस्टिक प्रॉपर्टी भी है इसकी, एलिमेंट्स जो कंपाउंड बनाते हैं उनकी स्टडी भी है, इनकी स्ट्रक्चर्स भी है, first transition series and third transition series. तो सबसे पहले मैं एक पीरियोडिक टेबल का परफॉर्मा बनाना चाहूंगा। उसके लिए मैं ये कह सकता हूं अपने पास पीरियोडिक टेबल में ये स्थिति थी, ये अपने पास पीरियोडिक टेबल है, ठीक है, और पीरियोडिक टेबल में ये पीरियोडिक टेबल का एक स्केलेटन है। इसमें अपन क्या कह सकते हैं, किस किस तरह से अपन एलिमेंट पढ़ते हैं। देखो यहाँ पर अपन एस ब्लॉक एलिमेंट पढ़ते हैं, जो अपन जिनको इस तरह से बता सकते हैं, hydrogen, lithium, sodium, potassium, rubidium, caesium और फ्रेंसियम। ये अपने पास में एस ब्लॉक के एलिमेंट हुए। यहां पर देखना, इस साइड में अगर अपन चलते हैं, कौन सी साइड में, यहां पर, तो यहां पर अपने पास में क्या है, boron, carbon, nitrogen, oxygen, fluorine. यहां अपन हीलियम लेते हैं और हीलियम के जस्ट नीचे नियोन आता है, ठीक है। फिर ये बोरोन फैमिली हो गई, कार्बन हो गई, नाइट्रोजन हो गई, ऑक्सीजन हो गई, हेलोजन हो गई और इनर्ट गैस हो गई। यहां पर इनके बीच में अपने पास में क्या आते हैं, ये सीरीज आती है, ये चार सीरीज आती हैं जो स्कैंडियम से शुरू होती है, एट्रियम से शुरू होती है, लेंथेनम से स्टार्ट होती है, और ये इसको बोलते हैं अपन थ्री डी सीरीज। क्या बोलेंगे, थ्री डी सीरीज, ठीक है। और ये जो है इसको अपन बोलेंगे फोर डी सीरीज, इसको अपन बोलेंगे फाइव डी सीरीज, और जो यहाँ आएगी, जो सारे के सारे आर्टिफिशियल एलिमेंट है ऑलमोस्ट, उसको सिक्स डी सीरीज अपन बोलेंगे। अपन मुख्य रूप से अपने सिलेबस में four, three D, four D और फाइव डी, ये तीन सीरीज है। जो ये वाली स्कैंडियम से लेकर जिंक तक जो चलती है, इनकी अलग से मैं एलिमेंट लिखूंगा, इनको अपन बोलते हैं फर्स्ट Transition सीरीज। क्या बोलेंगे, फर्स्ट Transition सीरीज, प्रथम संक्रमण श्रेणी, प्रथम संक्रमण श्रेणी। हालांकि ट्वेल्थ में अपन पढ़ के आ गए इनके बारे में थोड़ा। दूसरी अपने पास में कौन सी आ जाएगी, सेकंड Transition सीरीज, द्वितीय संक्रमण श्रेणी और थर्ड Transition सीरीज तृतीय संक्रमण श्रेणी। तो अपने सिलेबस है फर्स्ट Transition सीरीज, सेकंड और थर्ड Transition सीरीज। अब देखो, अपन किसी भी तरह की पीरियोडिसिटी की बात करते हैं, किसी भी तरह की आवर्तिता की बात करते हैं, तो एस ब्लॉक में अपन ने जो पढ़ा था वो क्या बात की थी, जैसे आवर्तिता या पीरियोडिसिटी जिसको अपन बोलते हैं पीरियोडिसिटी, इनमें क्या क्या बात की थी अपन ने बात की थी, जैसे इसकी आयनिक त्रिज्या की बात की थी, ठीक है, पीछे वाला थोड़ा रिकॉल करवा रहा हूं ताकि अपन लिंक कर सके। दूसरी, जैसे अपन ने आयनन विभव की बात की थी, ठीक है, इलेक्ट्रॉन बंधुता की बात की थी, इन चीजों को अपन ने स्टडी किया था। त्रिज्या हो गई, आयनन विभव हो गया, इलेक्ट्रॉन बंधुता हो गई, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी, विद्युत ऋणता, इलेक्ट्रॉन बंधुता, आयनन विभव, विद्युत ऋणता, इनकी बात अपन ने कर ली थी। अब देखो, अपन ने जब ये बात की थी, इन आवर्तित गुणों की बात की थी, तो अपन ने ये कहा था कि ऊपर से नीचे जाने पर ये होता है, यानी ऊपर से नीचे जाने पर इनकी जो प्रॉपर्टी है उनमें वेरिएशन आता है, ठीक है ना। तो अपन ने ऊर्ध्वाधर स्टडी की थी, कैसी की थी? ऊर्ध्वाधर, जिसको अपन बोलते हैं वर्टिकल। क्या बोलते हैं? वर्टिकल। वर्टिकल का मतलब ऊपर से नीचे जाने पर ये होता है। इधर भी अपन ने बात अगर पी ब्लॉक एलिमेंट की की थी तो वो सेम कॉन्सेप्ट यहाँ पर भी अपने काम में लिया था कि अप टू डाउन जाने पर क्या चेंज आते हैं, वो बात अपन ने की थी, ठीक है। अब लेकिन जो अपने पास में ये जो सीरीज है, इन सीरीज में अपन इधर से लेफ्ट टू राइट जाकर अपन स्टडी करेंगे कि फर्स्ट Transition सीरीज में लेफ्ट टू राइट जाने पर, बाएं से दाएं जाने पर क्या चेंज आते हैं। इसका मतलब इसकी जो स्टडी करेंगे अपन कैसे करेंगे, क्षैतिज, हॉरिजॉन्टल करेंगे। एक बात। दूसरी बात, अपन इस बात से अच्छे से वाकिफ हैं कि मॉडर्न पीरियोडिक टेबल जो है उसमें अपन क्लासिफाइड करते हैं ग्रुप, समूह है, पीरियड, आवर्त, इनकी बात करते हैं अपन। तो ये वाले अपने पास में क्या होते हैं, आवर्त, first, second, third, fourth, fifth, sixth और सेवंथ, ये अपने पास में क्या होते हैं, आवर्त होते हैं, ठीक है। और ये अपने पास में क्या होते हैं, फर्स्ट ए, सेकंड ए, ये टोटल क्या होते हैं अपने पास में ग्रुप। तो अपन क्या कहते हैं, समूह है, कि जो पीरियड है पीरियड रहेगा लेफ्ट टू राइट और अपने पास में जो ग्रुप रहेगा वो रहेगा अप टू डाउन। ठीक है, तो पीरियड एक आवर्त सारणी में, एक पीरियोडिक टेबल में अगर अपन पीरियड या आवर्त की बात करते हैं, पीरियड कह लो या इसको क्या कह लो आवर्त, तो वो टोटल कितने होते हैं, सात। ठीक है, देखो ये सात हो रहे हैं। ठीक है, अब अपने को इस बात का भी पता होना चाहिए कि जो अपन तीन सीरीज पढ़ रहे हैं, कौन कौन सी, फर्स्ट, सेकंड और थर्ड, वो कौन कौन से आवर्त में आती है। वो आती है थर्ड, फोर्थ और फिफ्थ, इन तीनों आवर्त में ये शामिल होती है। ठीक है, ये अपने पास में एक स्केलेटन हो गया। ये चीज अपन फर्स्ट ईयर में पढ़ चुके, ये चीज अपन फर्स्ट ईयर में पढ़ चुके, बच गई ये जो अपन यहाँ पढ़ लेंगे। यहाँ पर ये लेंथेनाइड आएगा और ये एक्टिनाइड आएगा, इनको भी अपन नेक्स्ट यूनिट में पढ़ेंगे। खैर, अब मैं वन बाय वन इसके करैक्टरिस्टिक्स पॉइंट्स की बात करता हूं। सबसे पहले देखो, इसी को अपन इसको मिटा नहीं रहे हैं, यहां से मैं ऊपर का पोर्शन मिटा रहा हूं ताकि अपन इसको देखकर इसके करैक्टरिस्टिक्स पॉइंट्स को बता सकें। ठीक है ना, डी ब्लॉक को बता सकें। अभिलाक्षणिक गुणधर्म की बात करेंगे अपन, क्या अभिलाक्षणिक गुणधर्म है इसके, देखिएगा। करैक्टरिस्टिक्स पॉइंट, करैक्टरिस्टिक्स पॉइंट, अभिलाक्षणिक जो बिंदु है इसके वो कौन कौन से हैं। पहला पॉइंट इसका देखो, पहला पॉइंट अपन ये लिखेंगे कि ये संपूर्ण कौन से हैं, डी ब्लॉक के तत्व है। तो अपन लिखेंगे D block element, D block element कौन से होते हैं, जिनमें अंतिम इलेक्ट्रॉन डी उपकोष में जाता है, जिनमें लास्ट इलेक्ट्रॉन, अंतिम इलेक्ट्रॉन डी उपकोष, डी सबसेल में जाता हो, डी उपकोष में जाता है, डी ब्लॉक तत्व कहलाते हैं। ठीक है, दूसरा पॉइंट अपन इसमें लिखेंगे, इन्हें संक्रमण तत्व भी कहते हैं, संक्रमण तत्व भी कहते हैं। क्यों कहते हैं इसका देखो दो रीजन है। एक तो जो मेन रीजन है वो ये है कि ये रिक्त डी कक्षक रखते हैं, रिक्त डी कक्षक रखते हैं। तो ओवरऑल डेफिनेशन क्या हो गई कि वे एलिमेंट जिनमें डी रिक्त डी कक्षक पाया जाता है कौन से तत्व कहलाते हैं? संक्रमण तत्व कहलाते हैं। ठीक है, इसमें अपवाद भी शामिल है, जिंक, कैडमियम, मरकरी, है ना। ये ये जो तीनों है इनमें डी कक्षक पूर्ण भरा होता है। पूर्ण भरा होने के कारण ये किसमें शामिल नहीं होते, ये संक्रमण तत्व अपन इसको नहीं कहते, लेकिन डी ब्लॉक के तत्व तो है। दूसरा संक्रमण तत्व का कहने का कारण है कि ये इनके गुणधर्म देखो यहां से संकर इनके द्वारा संक्रमित होते हैं, मतलब ये एस और पी ब्लॉक को जोड़ने का काम करते हैं, इस वजह से भी इनको संक्रमण तत्व कहते हैं। ये एस तथा पी ब्लॉक तत्वों के मध्य में स्थित होते हैं, मध्य में स्थित होते हैं। एक बात और लिखना जो अपने को डिस्टर्ब करेगी, कहाँ डिस्टर्ब करेगी? अपने को डिस्टर्ब करेगी जब अपन इन सीरीज की बात करेंगे, पूरे एलिमेंट लिखकर इनके इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन को लिखेंगे, तब अपने पास में क्या आएगा, कुछ ऐसे तत्व भी आएंगे जिनके जैसे कॉपर वगैरह इससे पहले आएगा, इनके भी डी क्या है, पूर्ण पूरित, पूर्ण पूरित यानी कंप्लीट भरे हुए, बावजूद इसके अपन उसको किस में शामिल नहीं करते, अपन संक, आ, उसको अपवाद में शामिल नहीं करते, वो संक्रमण तत्व ही होते हैं। तो यहाँ पर अपन क्या लिखेंगे, रिक्त डी कक्षक रखते हो या तो उदासीन रखकर भी रखते हो, दूसरी कंडीशन यहाँ पर है, अथवा अपनी किसी स्थायी ऑक्सीकरण अवस्था में, अपनी किसी स्थायी ऑक्सीकरण अवस्था में रिक्त डी कक्षक रखते हो। इन दोनों कंडीशन को देखते हैं अपन, या तो ये क्या हो, ये उदासीन स्थिति है, जब कोई ऑक्सीकरण अवस्था नहीं होती है उस कंडीशन में डी हो रिक्त हो तो बिल्कुल बेशक अपन किसमें संक्रमण तत्वों में शामिल करते हैं। लेकिन मान लो ये भी तो हो सकता है कि ये अपनी किसी स्थायी ऑक्सीकरण अवस्था में इलेक्ट्रॉन त्यागें, जैसे कॉपर प्लस वन है तो वहां पर डी नाइन कॉन्फ़िगरेशन आ जाएगा और डी टेन से वो क्या हो जाएगा, पूर्ण पूरित नहीं होगा या उसमें डी खाली हो जाएगा, तो वो किस में शामिल हो जाएगा, संक्रमण तत्वों में शामिल हो जाएगा।
अब दूसरी, ये सभी की सभी तत्व क्या हैं? धातुएं। तो अपन क्या कह सकते हैं, ये धात्विक प्रकृति के होते हैं, ये धात्विक प्रकृति के होते हैं, है ना, डी ब्लॉक एलिमेंट। अब मैं थोड़ा सा नीचे से भी इसको मिटा देता हूं क्योंकि बात अपन इसकी समझ चुके। ये लो, अभी अपन फर्स्ट Transition सीरीज में आएंगे, लेकिन पहले डी ब्लॉक की चर्चा कर रहे हैं अपन। और धातु की खास बात क्या होती है, धातु होती है उसकी इलेक्ट्रोपॉजिटिविटी नेचर होती है, मतलब वो इलेक्ट्रॉन त्यागने में विश्वास रखती है। तो अपन क्या बोलेंगे, ये धात्विक प्रकृति के होते हैं, अतः इनमें विद्युत धनी गुण पाया जाता है। अतः इनमें कौन सा गुण पाया जाता है? विद्युत धनी गुण पाया जाता है, इलेक्ट्रोपॉजिटिव नेचर, इलेक्ट्रोपॉजिटिव प्रॉपर्टी। और इलेक्ट्रोपॉजिटिव प्रॉपर्टी का पाया जाना इस बात का द्योतक है कि ये इलेक्ट्रॉन त्यागती है। और जब ये इलेक्ट्रॉन त्यागती है, देखो कोई भी धातु अगर इलेक्ट्रॉन त्यागती है तो उस पर कौन सा चार्ज आता है? Positive charge. और उसको अपन क्या बोलते हैं? ऑक्सीकरण अवस्था। क्या बोलते हैं? ऑक्सीकरण अवस्था। तो इन संक्रमण धातुओं की या डी ब्लॉक तत्वों की खास बात ये होती है कि ये <clears throat> एक से अधिक प्रकार की ऑक्सीकरण अवस्था प्रदर्शित करते हैं, एक से अधिक प्रकार की ऑक्सीकरण अवस्था प्रदर्शित करते हैं, ऑक्सीकरण अवस्था प्रदर्शित करते हैं। ठीक है, अब अपन इनको भी मिटा देते हैं आगे, क्योंकि अपनी बात समझ ली अपन ने कि डी ब्लॉक तत्व कौन से हैं, ताकि अपने को करैक्टरिस्टिक्स पॉइंट्स लिखने के लिए बोर्ड पे स्पेस रह जाए। सिक्स्थ अपन बात करेंगे इसमें, सिक्स्थ जो प्रॉपर्टी है कि इन तत्वों में एस व पी ब्लॉक तत्वों के समान लंबवत गुण ना होकर अपन गुणों की चर्चा कैसे करते हैं, क्षैतिज में करते हैं। इसकी बात अपन पहले ही मैं कह चुका कि ऐसे हॉरिजॉन्टल अपन इनको पढ़ेंगे। तो क्या कह सकते हैं, क्षैतिज अध्ययन किया जाता है। इन तत्वों का कैसा अध्ययन किया जाता है? क्षैतिज समानता देखी जाती है, ऐसे लिख लो, क्षैतिज समानता देखी जाती है कि कैसे चेंज आ रहा है, क्या समान है, ये अपन लेफ्ट टू राइट जाके देखते हैं। अब धातु है तो धातु के गुण क्या होते हैं, वो सारे हैं, ठीक है। ये कठोर होते हैं, मजबूत होते हैं, कठोर है ना, उच्च गलनांक क्वथनांक, उच्च गलनांक क्वथनांक, मेल्टिंग एंड बॉइलिंग पॉइंट होते हैं। ये सारी प्रॉपर्टी मेटल्स की होती हैं, तो ये भी प्रदर्शित करते हैं। दूसरा जो मेन सबसे फैक्टर है इसमें, इनके यौगिक, ये जो धातु जो यौगिक बनाती हैं, जो कंपाउंड बनाती हैं, चाहे वो कोऑर्डिनेशन कंपाउंड हो, चाहे अपन जनरल कोवेलेंट कंपाउंड की बात करें, मोस्ट ऑफ कोऑर्डिनेशन कंपाउंड ही बनाती है। इनके यौगिक रंगीन होते हैं। अब ये रंगीन क्यों होते हैं? यौगिक रंगीन होते हैं। देखो रंगीन वहां वही गुण होते हैं, वही यौगिक होते हैं जिनमें अयुग्मित इलेक्ट्रॉन उपस्थित होते हों। यानी रंगीन होने का मुख्य कारण क्या है? अयुग्मित इलेक्ट्रॉन की उपस्थिति। और इनमें अयुग्मित कैसे होते हैं? क्योंकि अपन ने पढ़ चुके हैं कि एक से अधिक प्रकार की क्या प्रदर्शित करते हैं, ऑक्सीकरण अवस्था, ठीक है। कुछ ऐसे भी होते हैं जहां अयुग्मित नहीं होते, उसके बावजूद भी वो क्या होते हैं, रंगीन होते हैं। वो क्यों होते हैं उनकी बात भी अपन करेंगे, लेकिन एक जनरल प्रॉपर्टी कह रहे हैं कि कोई भी इसमें क्या होता है, वो कलरलेस नहीं होता है, ठीक है। दूसरा, ये आ, संकुल यौगिक का निर्माण करते हैं। नौ नंबर की प्रॉपर्टी अपन पढ़ सकते हैं, ये संकुल यौगिक का निर्माण करते हैं, कॉम्प्लेक्स बनाते हैं, ये संकुल यौगिक का निर्माण करते हैं। ट्वेल्थ क्लास में अपन ने पढ़ा है डबल सॉल्ट और कॉम्प्लेक्स, संकुल कैसे बनाते हैं। <clears throat> संकुल वो यौगिक होते हैं जिनमें प्रत्येक जो एलिमेंट है या प्रत्येक तत्व है वो अपना अलग अलग टेस्ट नहीं देता है, ठीक है ना। ये स्पीसीज जैसे एम एल एन है, ठीक है ना, ये संकुल होता है मेटल, और यहाँ क्या आएगा, लिगेंड आएगा। ये तो नेक्स्ट प्रॉपर्टी अपनी हो गई, ये संकुल यौगिक का निर्माण करते हैं। दूसरा, इस साइड में लिख रहा हूं मैं, एक बात हो, ये यौगिक रंगीन होते हैं, तो सीधी सी बात है, रंगीन कब होंगे? जब उनमें अयुग्मित इलेक्ट्रॉन होंगे, और अयुग्मित इलेक्ट्रॉन होंगे तो उस पदार्थ की चुंबकीय प्रकृति कैसी होगी, अनुचुंबकीय। तो ये किस प्रकार के होते हैं, अनुचुंबकीय होते हैं, ठीक है। दस नंबर का मैं लिख रहा हूं, ये मिश्र धातु बनाते हैं। क्या बनाते हैं? मिश्र धातु बनाते हैं। कौन?
ये संक्रमण तत्व है या ये डी ब्लॉक के तत्व है। मिश्र धातु का मतलब होता है एक से अधिक धातुओं से मिलकर अगर कोई यौगिक बने, है ना। कि जैसे मान लो मिश्र धातु का मतलब वही है, मान लो विलयन है अपने, मैं थोड़ा सा समझा दूं, इधर देख लो आप मिश्र धातु को, विलयन है, ठीक है बच्चों। ये विलयन दो प्रकार के घटकों से मिलकर बना होता है। पहला घटक अपने पास में क्या रहता है इसमें, विलेय, और दूसरा घटक अपने पास में क्या रहता है, विलायक। इस बात को अपन अच्छे से जानते हैं कि जो घटक कम मात्रा में उपस्थित होता है वो विलेय होता है, और जो घटक अपेक्षाकृत अधिक मात्रा में उपस्थित होता है उसको अपन विलायक कहते हैं। देखो तो यहां पर मिश्र धातु इस जैसे ही है कि इनमें क्या होगा, जैसे मैं एक छोटा सा एग्जांपल लेके आपको बताऊं, स्टील मार्केट्स में अपन मार्केट में जाते हैं, बर्तन लाते हैं स्टील के, स्टेनलेस स्टील लिखा होता है उस पर, क्या लिखा होता है, स्टेनलेस स्टील लिखा होता है। स्टेनलेस स्टील का मतलब होता है कि ये किस किस से मिलकर बना होता है, तो ये तीन चीजों से मिलकर बना होता है। इनकी मैं ट्रिक बता देता हूं, आपको याद रह जाएगी। देखो जो मेशन होता है, जो कारीगर, वो हाथ में क्या रखता है, करनी, करनी रखता है ना, जो मकान वगैरह बनाता है, उस उपकरण को करनी कहते हैं, सभी जानते होंगे, हाँ जानोगे क्यों नहीं, कौन से फॉरेन से आए अपन। तो करनी, वो ये करनी किसकी बनी होती है, ये आयरन की बनी होती है। किसकी बनी होती है, आयरन की। तो ये याद रखो, फिर करनी कि आयरन की क्या बनी हुई है, करनी। वो स्टेनलेस स्टील है, वो उसमें ये तीनों धातु शामिल होती हैं, एक अधिक मात्रा में उपस्थित होती है, दो कम मात्रा में उपस्थित होती है, अपन कह सकते हैं, ठीक है। तो ये मिश्र धातु है। स्टेनलेस स्टील कौन सी धातु है, मिश्र। देखो मिश्र धातु में तीनों के तीनों फर्स्ट संक्रमण श्रेणी की धातुएं शामिल है। इसका मतलब अपन कह सकते हैं ये क्या बनाती हैं, ये मिश्र धातु का निर्माण भी करती हैं। अपन आगे पढ़ेंगे भी कि कौन कौन सी मिश्र धातु होती है। जैसे नाइक्रोम की बात करते हैं अपन, कोइन मेटल की बात करते हैं अपन, बेल मेटल की बात करते हैं अपन, ठीक है ना, सोल्डर मेटल की बात करते हैं अपन, वो सारी की सारी कौन सी धातुएं होती है, मिश्र धातु की श्रेणी में शामिल होती है। लास्ट अपन बात कर सकते हैं ग्यारह नंबर का पॉइंट, ये अंतराकाशी यौगिक बनाती है, ये अंतराकाशी यौगिक बनाते हैं। कौन बनाती है अंतराकाशी यौगिक? ये डी ब्लॉक के तत्व आपस में मिलकर अंतराकाशी। अब अंतराकाशी यौगिक क्या है? अंतराकाशी यौगिक एक तरह से मिश्र धातु का ही दूसरा रूप है कि कोई धातु मिलकर, देखना मेरे पास में एक अगर ये सॉलिड है, सॉलिड है तो आयनिक क्रिस्टल बना सकती हैं, ठीक है। कोई भी धातु मिलकर, जैसे मान लो एक आयनिक क्रिस्टल का निर्माण कर रही है, ये आयनिक क्रिस्टल है। अब इन धातुओं में क्या होगा, जैसे ही इनके आयन उपलब्ध हैं, यहाँ पर उपस्थित हैं, तो यहाँ पर बीच बीच में खाली जगह दिख रही है अपने को, और ये बीच बीच में जो खाली जगह दिख रही है ये वाली, ये इनको अपन बोलते हैं इंटरस्टिशियल स्पेस, अंतराकाशी छिद्र। अगर मान लो कोई छोटे आकार का आयन, कोई धात्विक आयन या कोई गैस यहां आकर क्या हो जाता है, सेट हो जाता है, रुक जाता है, तो इनको अपन बोलते हैं अंतराकाशी यौगिक। कि जो अपने डी ब्लॉक के तत्व हैं वो इस तरह का आयनिक क्रिस्टल बनाए हुए हैं और बीच में कोई आयन, गैसियस आयन या कोई सॉलिड आयन आकर इन अंतराकाशी छिद्रों के समान आकार का आयन आकर इसमें अवस्थित हो जाता है, उपस्थित रहता है। तो इस प्रकार के यौगिक क्या कहलाते हैं, अंतराकाशी यौगिक, ठीक है। ये अपने डी ब्लॉक के तत्वों की कैरेक्टरिस्टिक्स पॉइंट हो गए, जिनको अपन अभिलाक्षणिक गुणधर्म भी कह सकते हैं। अब सबसे पहले अपन लेंगे जो डी ब्लॉक एलिमेंट हैं उनमें फर्स्ट Transition सीरीज। अब बात करते हैं अपन प्रथम संक्रमण तत्व, प्रथम संक्रमण श्रेणी, फर्स्ट Transition सीरीज कह लो या प्रथम संक्रमण श्रेणी कह लो, प्रथम संक्रमण श्रेणी कह लो, ठीक है। चलो इनकी मैं आपको याद रखने की ट्रिक भी बता दूंगा। वैसे आप काफी पढ़े लिखे लगते हो तो आप लोगों को ट्रिक पहले से आती होगी, लेकिन पहले बात अपन कर लें। जैसे पहला जो सीरीज है, पहली सीरीज ले रहे हैं, मैं इनको लिखूंगा वर्टिकली, ठीक है। हॉरिजॉन्टल तो अपन स्टडी करेंगे, लिखेंगे अपन कैसे, वर्टिकली, ताकि इनकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन वगैरह अपन लिख सकें। Scandium S C, titanium T I, vanadium V, chromium C R, manganese M N, iron F E, C O cobalt, N I nickel, nine number का कॉपर और टेन नंबर का अपने पास है जिंक। ये अपने पास में तीन है, इसको अपन स्कैंडियम बोलेंगे, स्कैंडियम, इसको अपन टाइटेनियम बोलेंगे, इसको अपन वेनेडियम बोलेंगे, इसको अपन क्रोमियम बोलेंगे, मैग्नीज बोलेंगे, आयरन बोलेंगे, कोबाल्ट बोलेंगे, निकल बोलेंगे, कॉपर और यहां पर क्या हो गया, जिंक। ये दस एलिमेंट है अपने पास में जो संक्रमण श्रेणी को बताते हैं। इन दस एलिमेंट में अपने को इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन भी पता होना चाहिए किस तरह क्या होता है। अब देखो मैं एटॉमिक नंबर की बात करता हूँ, ये तो अपने सीरियल नंबर हो गए इसके कि ये टोटल दस है, है ना। तो मैं atomic number in serial number की जगह एटॉमिक नंबर की बात कह दूं, परमाणु क्रमांक, एटॉमिक नंबर, एटॉमिक नंबर इसका इक्कीस होता है, इसका बाईस, इसका तेईस, चौबीस, पच्चीस, छब्बीस, सत्ताईस, अट्ठाईस, उनतीस और इसका अपने पास में क्या हो जाएगा तीस। ये एटॉमिक नंबर हो गया। अब अपने को इस बात का पता है, देखो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन में इधर लिख के बता रहा हूं एक बार, फर्स्ट Transition सीरीज हटा देता हूं, प्रथम संक्रमण श्रेणी पढ़ रहे हैं अपन। मैं एक बार इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिख के बता रहा हूं कि कितना, बीस तक, ठीक है। तो बीस तक अपन ऐसे लिखते हैं, one S two, two S two, two P six, three S two, three P six, कितना हो गया छह, दस, बारह और छह अट्ठारह, ठीक है। थ्री पी सिक्स के बाद में अपने पास आएगा फोर एस टू, कितने हो गए बीस। बाद में जो जाएगा वो जाएगा थ्री डी, क्योंकि एनर्जी डिफरेंस अपना आबाउ रूल के अकॉर्डिंग पढ़ते हैं, है ना। तो आबाउ रूल अपन देखो ये पढ़ते हैं one S, two S, three S, four S, five S, six S, फिर यहां पर आ जाएगा अपने पास में three S, four S, three P, two P ले लो पहले, पहले पहले लेते हैं टू पी।
Two P, three P, four P, five P, six P. फिर अपन लेते हैं three D, four D, five D, six D, फिर लेते हैं फोर एफ, फाइव एफ, यूं चलता जाएगा आगे सिक्स एफ। अब देखो पहले अपन किस में भरेंगे इलेक्ट्रॉन, वन एस में, बिल्कुल जा रहा है। चलो फिर किस में भरेंगे, टू एस में, वन एस में भरे पहले, किस में भरे, टू एस में, फिर इधर चलो, फिर किस में भरने हैं, टू पी में, फिर थ्री एस में चल रहा है, फिर किस में भरे हैं, थ्री पी में, थ्री पी के बाद में फोर एस में। एनर्जी में डिफरेंस है, फोर एस का एनर्जी लेवल कम है, डाउन है, तो पहले इसमें भरा जाएगा, फिर किस में भरेंगे, थ्री डी में, फिर फोर पी में, फिर फाइव एस में, ये ऑर्डर रहेगा। ठीक सही, कोई दिक्कत नहीं है, समझ में आ गई होगी बात। इस वजह से अपन ने पहले किसको लिया है, फोर एस को। बच क्या गया यहाँ पर देखो, दो चार दस बारह अठारह और बीस, बीस हो गया, और एक यहाँ पर बच गया ये लो। लेकिन अपन ये जानते हैं कि ये यहां तक बीस तक अपने पास में एक अक्रिय, या अठारह तक मानो, बीस तक नहीं, अठारह तक अपने पास में अक्रिय गैस आती है जिसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास अठारह होता है, वो आर्गन है। इस जैसे अपन इतना बड़ा इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन ना लिख कर अपन यहाँ पर सिर्फ लिखते हैं आर्गन। क्या लिखें, आर्गन। और आर्गन का अपन क्या लिख सकते हैं, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन। ये लो आर्गन, ये हो गया। अब बचा हुआ क्या है आगे, आगे four S two three D one, ये लो, ये इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन हो गया। किसका, स्कैंडियम का। टाइटेनियम का एक एक जोड़ते जाओ आगे, argon four S two three D two, vanadium का argon four S two three D three, chromium का argon four S two three D four होना चाहिए, लेकिन थ्री डी फोर नहीं होता है। लेकिन क्या नहीं होता है, थ्री डी फोर इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन नहीं होता है, थ्री डी फाइव इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होता है। तो मैं इसको एक बार हटाता हूं और मैं यहां लिखता हूं फोर एस वन और थ्री डी फाइव। क्यों होता है, क्योंकि अपने को पता है अर्धपूरित विन्यास, डी में टोटल इलेक्ट्रॉन कितने आ सकते हैं, दस, एस में कितने आ सकते हैं, दो, ये भी अर्धपूरित और ये भी क्या है, अर्धपूरित। तो अर्धपूरित विन्यास होता है वो ज्यादा स्थायी होता है, इस कारण एक इलेक्ट्रॉन होता है वो इधर जंप कर जाता है। ठीक है, फिर अपन मैग्नीज में चलते हैं, argon Four s two three d five. फिर चलते हैं आर्गन, आयरन का four s two three d six. अपन फोर एस टू बाद में भी लिख सकते हैं, ऐसा कुछ इश्यू नहीं है। ऐसे भी लिख सकते हैं three d one four s two four three three d two four s two three d three four s two, कैसे भी लिख सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। आपको बुक में ऐसे भी लिखा हुआ मिल सकता है three d one four s two, three d two four s two, three d three four s two, है ना, तो वो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। Argon four s two three d seven, फिर आर्गन निकल का four s two three d eight. अब फिर कॉपर आ गया। कॉपर में भी अपने अपवाद, जैसे यहाँ पर ये एक अपवाद है, ये क्वेश्चन पूछा जाता है एग्जाम में, ये एक अपवाद की श्रेणी में आता है। उसी तरह से कॉपर में भी एक अपवाद है। यहाँ पर होना तो क्या चाहिए four s two three d nine, लेकिन ये नहीं होता। क्यों नहीं होता? क्योंकि जो डी कॉन्फ़िगरेशन है, एक इलेक्ट्रॉन यहाँ से उठकर कहाँ जाता है, इस डी में आ जाता है, और ये क्या बन जाता है थ्री डी टेन, जो कि अधिक स्थायी इलेक्ट्रॉनिक विन्यास को बताता है, क्योंकि पूर्ण पूरित इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन अधिक स्थायी होता है। जिंक अपने पास में यहाँ पर है, जिंक का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन अपने पास फोर एस टू और थ्री डी टेन। ये इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन की पूरी बात हुई अपनी three d ten, four s two three d ten. इसमें मैं चेक कर लेता हूँ एक बार कि पूरा शो हो रहा है कि नहीं हो रहा है, विजिबल हो रहा है कि नहीं। थोड़ा सा इसको ऊपर लिख देता हूँ मैं। ये थर्टी तीस नंबर का है जिंक, जिसको अपन ने जिंक बोला है। अपन इसको लिखेंगे क्या, आर्गन फोर एस टू और थ्री डी टेन। ये अपने पास में क्या है, एक्सेप्शन। तो दो अपवाद अपने को देखने को मिले हैं, एक तो कॉपर और जिंक जिसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास असामान्य है। आपके bsc पार्ट फर्स्ट की सेकेंड ईयर की एग्जाम में इनके जो अपवाद है ज्यादातर इनकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन अपने से पूछे जाते हैं। ठीक, शायद कोई दिक्कत नहीं। अब देखो, अब अपन आगे बात करते हैं कि ये संक्रमण तत्व है, इनकी स्थिति क्या होती है। ये अर्धपूरित विन्यास होने के कारण ज्यादा स्थायी है, इसको मैं लिख देता हूं अर्धपूरित विन्यास, अर्धपूर्ण विन्यास, इस वजह से ज्यादा स्थायी है, पता चल गया। और यहाँ पर है पूर्ण पूरित विन्यास, इस वजह से ये क्या है, ज्यादा स्थायी। ये दोनों चीजें अपने को पता चल गई, पूर्ण पूरित विन्यास, अब देखो, सबसे पहले बात करते हैं इसकी स्थिति की। स्थिति का मतलब आवर्त सारणी में इसकी लोकेशन क्या है, कहाँ पाया जाता है। तो आवर्त सारणी में बारहवें वर्ग में तथा चौथे से सातवें आवर्त, बारह वर्गों में, क्या कह सकते हैं अपन, आवर्त सारणी में तीन से बारह वर्ग में, पहले दो में तो कौन आ जाते हैं एस ब्लॉक, तीन से बारह वर्ग में कौन आते हैं। तो स्थिति है आवर्त सारणी में तीन से बारहवें वर्ग तक तथा आवर्त है, अपन अपन ने पढ़ा था आवर्त कौन कौन से आवर्त में, फोर्थ फिफ्थ सिक्स सेवंथ में भी भाई आगे आएंगे, वो किस में आएंगे, सेवंथ में। तथा अब केवल देखो, मैं अभी ये जो इस लाइन लिख रहा हूं वो सारे संक्रमण प्रथम की नहीं लिख रहा हूं, मैं सबकी लिख रहा हूं, है ना। ये प्रथम किस में पाया जाता है, तीन से बारह वर्ग में, तो ये सारे तीन से बारह में आ रहे हैं। चलो प्रथम के लिए लिख लेते हैं, तथा चौथे या फोर्थ आवर्त में उपस्थित, कौन से आवर्त में उपस्थित होते हैं, फोर्थ आवर्त में ये उपस्थित होते हैं। अब देखो अपन ने क्या कहा कि संक्रमण तत्वों में अपूर्ण डी उपस्थित होते हैं। अपूर्ण क्या होते हैं, डी उपस्थित होते हैं। बिल्कुल ये बात सही है। देखो कैसे सही है, यहाँ डी कितना होता है टोटल, डी टेन, ये देखो D one, D two, D three, D four, B, ये दो हैं, ये दो हैं तो क्या है, ये दो पूर्ण पूरित डी है, पूरे के पूरे भरे हुए हैं, इस कारण डी उपस्थित होते हैं। अतः इन्हें संक्रमण तत्व कहते हैं। अतः इन्हें क्या कहते हैं, संक्रमण तत्व कहते हैं, क्योंकि डी क्या होते हैं, पूरे भरे हुए होते हैं, ठीक है, अपूर्ण होते हैं। अब इसमें अपवाद अपन क्या शामिल करेंगे, अपवाद इसके अकॉर्डिंग तो अपने पास में दो चीजों में शामिल होना चाहिए, एक तो कॉपर है और एक क्या है, जिंक। लेकिन कॉपर को अपन अपवाद में शामिल नहीं करते, कारण क्या है, डी टेन कॉन्फ़िगरेशन हो रहा है यहां पर, तो कॉपर की ऑक्सीडेशन स्टेट प्लस वन है, ये प्लस वन ऑक्सीडेशन स्टेट में क्या हो जाएगा, प्लस टू ऑक्सीडेशन स्टेट में ये क्या हो जाएगा, डी नाइन हो जाएगा। जैसे यहां से निकलेगा तो डी नाइन हो जाएगा, डी नाइन हो जाएगा तो डी नाइन क्या है, एक अपूर्ण विन्यास है, तो ये शामिल नहीं होगा। जिंक है, जिंक प्लस टू में क्या होगा, ट्रांजिशन एलिमेंट की सीरीज में शामिल होगा, क्योंकि ट्रांजिशन एलिमेंट की सीरीज में सॉरी शामिल नहीं होगा। कारण क्या है, क्योंकि सेकंड ऑक्सीडेशन स्टेट में भी डी टेन कंप्लीटली क्या होगा, फुलफिल होगा। थर्ड बात अपन करते हैं इसकी, <clears throat> यहां पर इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन की बात करें कि इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन किस तरह से वेरी करता है। इलेक्ट्रॉनिक विन्यास N minus one D one to ten और N S two most of, हालांकि जैसे जो अपवाद है उसमें वन भी होता है तो वन टू टू कर सकते हैं इसको अपन, है ना। ये इनका सामान्य इलेक्ट्रॉनिक विन्यास होता है। एन माइनस वन डी और एन एस के बीच में बहुत कम ऊर्जा अंतर होता है। एन माइनस वन डी तथा एन एस के मध्य ऊर्जा अंतर न्यूनतम होता है, ऊर्जा अंतर न्यूनतम होता है। ये करैक्टरिस्टिक्स पॉइंट इसमें शामिल होते हैं।